Immune disorders. तो क्या होता है कि जब भी कोई हाइपर रिएक्शन होता है that is called as disorder. किसी भी एलर्जन का या फॉरेन बॉडी का के अगेंस्ट अगर किसी भी तरह का हाइपर सेंसिटिविटी हो जाए that will come. And other examples in this are autoimmune disease, cancer and AIDS. तो ये जो हैं सारे हम डिस्कस करेंगे सब्सिक्वेंटली डिसऑर्डर्स को। तो first I will move on to allergy. It is the exaggerated response of the immune system to certain antigens present in the environment. अब एलर्जेंस क्या होते हैं? कह रहे हैं कि कुछ एंटीजेंस प्रेजेंट है तो उन्हीं को हम एलर्जेंस कहते हैं। जो सब्सटेंसेस इम्यून रिस्पॉन्स एक्साइट करें उनको एलर्जेंस कहा जाता है। इसके एग्जाम्पल्स हो सकते हैं डस्ट है, डस्ट के अंदर माइट्स हैं, पोलन है, एनिमल डैंडर, फर, ये सारी चीज़ें। इवन कुछ लोगों को फूड प्रोडक्ट्स से, जैसे मिल्क से, वीट से, इन चीज़ों से भी Allergy होती है। तो ये जो एंटीबॉडीज़ इनके अगेंस्ट बॉडी प्रोड्यूस कर रही है that is I G E type. और सिम्टम्स की अगर हम बात करें Allergy के तो there are three different symptoms: sneezing, watery eyes, running nose, difficulty in breathing etcetera. तो आपस में इंटरचेंज हो जाते हैं। कई बार आ, किसी पर्सन को आ, अगर होता है Allergy तो आ, उसको स्नीजिंग होती है बहुत सारी और फिर दवाइयाँ लेने से वो सबसाइड हो जाती है, लेकिन फिर लेटर ऑन क्योंकि ख़त्म नहीं होती है Allergy, एक तरह से कभी भी पूरी तरह से ख़त्म नहीं होती है, तो बाद में वही पर्सन को स्किन रैशेस हो सकते हैं, इचिंग हो सकती है या वाटरी आइज। तो ये आपस में ये सारी मैनिफेस्टेशंस हैं Allergy की जो इंटरचेंज होती रहती हैं। होती क्यों है? Because of the release of chemicals like histamine, serotonin from the mast cells. Mast cells जैसे हैं तो इनमें से ये रिलीज होते हैं तो Allergy हो जाती है। देन अब इसको अगर पता करना है तो उसके लिए भी आ, कुछ पैथोलॉजिकल टेस्ट हैं, वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट एलर्जेंस किसी को तो नॉर्मली पता होता है कि मुझे इस चीज़ की वजह से ये रिएक्शंस के सिम्टम्स होते हैं, लेकिन अगर आपको नहीं पता है तो there you can go to a lab और वहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा अमाउंट में एलर्जेंस देकर उनके रिएक्शंस को स्टडी किया जाता है and then it can be defined कि किस तरह की या किस चीज़ों की Allergy है। Drugs like antihistamine, adrenaline, steroids quickly reduce the symptoms of allergy. Modern day lifestyles reduce the lowering of immunity and more sensitivity to allergens. और इनको अगर अवॉइड करना है तो बेसिकली इन एलर्जेंस को अवॉइड करना होगा। जिस टाइम भी अगर मान लो किसी को पोलन से है तो जिस टाइम फ्लावरिंग हो रही है उस टाइम आप या तो अपना नोज़ मास्क लगा के जाएँ या फिर अवॉइड करें वहाँ जाना, या किसी को स्मोक से है तो they should avoid those areas. तो इस तरह से इनको अवॉइड किया जा सकता है, तभी Allergy से हम प्रिकॉशनरी बेस पे बच सकते हैं। Then we have asthma. तो respiratory disease due to Allergy, जिसमें सांस आना बंद हो जाता है, क्योंकि क्या होता है कंस्ट्रिक्शन हो जाती है। जो भी आपका रेस्पिरेटरी पैकेज है, अगर आपको उसकी कंस्ट्रिक्शन हो गई है, वो रुक गए, तो obviously you won't be able to Then we talk about autoimmunity. Autoimmunity क्या होता है? Autoimmunity basically due to genetic and other unknown reasons body attacks self cells, this results in autoimmune disease. तो नॉर्मली बॉडी को पता है कि सेल्फ क्या है और नॉन सेल्फ क्या है, कौन से पार्ट उसकी बॉडी के हैं, ब्लड ग्रुप मैच करता है, टिश्यू मैच करता है, सब कौन सा है। लेकिन कई बार क्या होता है कि बॉडी जो कैपेबिलिटी है to identify, to distinguish between self and non self, ये ख़त्म हो जाती है, तो वो खुद के सेल्स को ही अटैक करना शुरू कर देते हैं। तो this comes under autoimmune disease. देखिए यहाँ पे जो बोन्स हैं स्ट्रेट हैं, और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो बोन्स हैं they are basically deformed. Rheumatoid arthritis है ये। Then next we move on to okay, AIDS है। और AIDS में अगर हम बात करें तो एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम होता है। ये एक सिंड्रोम है, that means there is no single disease, it's a group of diseases. और क्यों होता है? क्योंकि बॉडी का जो डिजीज को फाइट करने की कैपेबिलिटी है वो ख़त्म हो जाती है, इम्यूनिटी जो है वो कोलैप्स कर जाती है, डेफिशिएंसी हो जाती है उसकी। तो उसकी वजह से जब H I V virus attack करता है तो वो सेल्स की इम्यूनिटी ख़त्म कर रहा है, उनको ख़त्म कर रहा है। तो अ, होता है क्या है कि अ, जो जितने भी सेकेंडरी इन्फेक्शंस हैं, जब वो इन्फेक्ट करते हैं एक पर्सन को, तो वो उसके अंदर ही घर करते जाते हैं। He can not fight any kind of, ही और she can not fight any kind of secondary infections. तो सारे के सारे as a group are present within the person. तो इसलिए हम इसको बोलते हैं एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम। सबसे पहले अमेरिका में रिपोर्ट हुआ था ये 1981 में। इसका ट्रांसमिशन कैसे होता है? Sexual contact with the infected person, one obviously. Second है transfusion of contaminated blood and blood products. तो अगर कोई ब्लड लेता है तो उसको उस, या कई बार होता है बीच में से सेल्स ले रहे हैं, प्लेटलेट्स ले रहे हैं, और अगर वो पर्सन इन्फेक्टेड है तो अगर ऐसे पर्सन का ब्लड ले लिया तो ऑब्वियसली उसके साथ ही एच आई वी भी आ जाएगा। Then sharing infected needles as in the case of intravenous drug abusers. अब ये क्या होता है कि नॉर्मली जो लोग ड्रग्स लेते हैं तो फिर वो इंजेक्ट भी करना शुरू कर देते हैं एंड वो इंजेक्शन नीडल के थ्रू जाएगा। अब अगर एक इन्फेक्टेड पर्सन ने वो ड्रग्स लेने के लिए इंजेक्शन यूज़ किया तो निडल में उसका ब्लड आ गया और वो ब्लड इन्फेक्टेड है। So when the second person और the healthy person will take use the same kind of needle, तो उसमें वो क्या होता है कि वो उसके अंदर भी वो ब्लड ड्रॉप्स चले जाएँगे और ब्लड के साथ साथ एचआईवी भी चला जाएगा। From infected mother to her child through placenta. तो जैसे हमने पीछे बात की थी इम्यूनिटी की बात करें जब हम पैसिव की कि मदर प्लेसेंटा के थ्रू न्यूट्रिशन जा रहा है, एंटीबॉडीज जा रहे हैं, सिमिलर केस में अगर मदर इन्फेक्टेड है सिमिलरली विद एचआईवी तो एचआईवी भी पास ऑन हो जाएगा to the child, so the child can get the infection from there. अब high risk of getting AIDS में कौन से कौन से लोग आते हैं, तो ऑब्वियसली फर्स्ट है the individuals with multiple sex partners, second है drug addicts who take drugs intravenously, third individuals who require repeated blood transfusion, and fourth is children born to an HIV infected mother. इस सब लोगों को जो है ड्रग ये इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, they are at higher risk. और आ, लेकिन फिर भी AIDS देखो हो it's accident sort of thing कि हो गया, it's not something कि भी अब जिसके लिए हमेशा ही हम सोचेंगे किसी ने कुछ गलत किया होगा तो ही हुआ, ऐसा नहीं है। एक्सीडेंटली भी हमने देखा टू और three ways are there where you can acquire AIDS. तो उसमें क्या है कि लोगों के प्रति हीन भावना आ जाती है, क्योंकि हमें लगता है कि नहीं नहीं ये तो गलत बात में इंडल्ज था इसलिए इसको ऐसा हो गया, ऐसा नहीं है। तो हमें उन लोगों के लिए घृणा की भावना नहीं रखनी चाहिए और ये समझना चाहिए कि सिर्फ अगर हम किसी, हमें पता भी है कि अगर किसी को AIDS है या नहीं भी पता है तो उसको टच करने से या सिंपल फिजिकल कांटेक्ट से आपको AIDS नहीं होगा। ये केवल बॉडी फ्लूइड्स के ट्रांसमिशन से ही या उन्हीं के थ्रू ट्रांसमिट होता है। और इसके जो है कुछ महीने का टाइम लैग होता है between the infection and appearance of symptoms, तो इसीलिए ध्यान रखना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपने कुछ ऐसा अनसेफ कुछ वजह से आपको अगर शक है तो you can go in for test, but otherwise जो इन्फेक्शन है उसके सिम्टम्स दिखाने में एक इंक्यूबेशन पीरियड होता है, तो लैग टाइम टाइम लैग है जिसके बाद ही वो इन्फेक्शन अदरवाइज अपीयर करते हैं, सिम्टम अपीयर करते हैं after the infection. Acquired immunodeficiency syndrome, the HIV infected person suffers from infections like mycobacterium, virus, fungi, parasites like toxoplasma.
और इसको टेस्ट करने का जो मेथड है that is ELISA, enzyme linked immune sorbent assay. Treatment antiviral drugs partially effective, they can only prolong the life of the patient. क्योंकि वायरस है, वायरस का खुद का कोई इलाज नहीं है, तो ऑब्वियसली जो दूसरे सेकेंडरी इन्फेक्शन हो रहे हैं उनको वो रोक सकता है। तो इसका भी मल्टीप्लिकेशन को रोककर वायरस की उसको प्रोलॉन्ग कर सकता है, मतलब एक person can live for longer period of time. लेकिन अभी तक ऐसी कोई थेरेपी नहीं है जिससे कि इसको ख़त्म किया जा सके। So for that reason any viral infection, now we have been talking a lot about COVID, तो कोई भी जो इन्फेक्शन है that is not totally curable. इसको प्रिवेंट किया जा सकता है, educate people about AIDS, use of disposable needles and syringes, free distribution of condoms, making blood bank safe from HIV, regular checkups for HIV, advocating safe sex, and controlling drug abuse.